श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। महाराष्ट्र राज्य के वनी एवं मतवल ज़िले के वानी में गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा कथा बाँची जा रही है। आज 29 जनवरी 2024 तीसरे दिन की कथा आज पूर्ण हो चुकी है। ये सात दिवसीय शिव महापुराण कथा है जो कि 27 जनवरी से 2 फरवरी आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से देखी जा सकती है। आज की कथा में गुरुजी जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए, उन्नति प्राप्त करने के लिए महादेव के कौन सी तीन चीज़ें आपको अपनाना चाहिए उसकी जानकारी दिए हैं। बहुत ही उपयोगी जानकारी, एक बार आप लोगों को अवश्य ही सुननी चाहिए। आज 29 जनवरी श्री काशी शिव महापुराण कथा में गुरुजी ने कुल पंद्रह पत्र उपयोगी सहित जानकारियाँ दिए हैं। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुनी हो तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। अगर मेरे वीडियो पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो ताकि मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मेरे चैनल पे गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए हुए उपाय के बारे में बताया जाता है, तो इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है आपको। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। रामचरितमानस में केवल एक बानर ऐसा था जिसे राम जी अयोध्या लेकर नहीं गए थे। जिसने वाल्मीकि रामायण पढ़ी होगी उसमें आपको वर्णन मिलेगा कि केवल एक बार ऐसा बानर ऐसा था जिसे राम जी अयोध्या लेकर नहीं गए थे। जामवंत, सुग्रीव, नल, नील, हनुमान जी और अन्य सभी बानर को लेकर गए थे, बस एक को लेकर ना गए थे। वो बानर का नाम है द्विद बानर। तो ऐसा क्या हुआ था जो राम जी द्विद बानर को लंका लेकर नहीं अयोध्या नहीं गए थे? क्योंकि वो एक गलत कार्य करता, सभी वानरों को जाकर बताया गया था कि कोई गलत कार्य नहीं करेगा, किसी को कष्ट नहीं पहुंचाएगा। युद्ध के मैदान में युद्ध लड़ो पर किसी के प्रति बैर मत रखो। द्विंद बानर रोज लंका में जाकर लंका के ऐसे लोगों को भी परेशान किया करता था जो भगवान की भक्ति करते थे, भजन करते थे और राम भजन के को रोकने के लिए के बाद भी तो नहीं रोकता था। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी को। माँ पार्वती ने भोलेनाथ से पूछा, कौन से जन्म के पुण्य प्रबल होते हैं? जब जीव आपके द्वार तक पहुंचता है तो इस पर महादेव ने माता पार्वती से कहा, चौरासी लाख योनियों में सात इकहत्तर लाख ऐसे होते हैं जब जीव महादेव के द्वारा द्वार तक पहुंच जाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी को। गंगा के घाट तक गए पर गंगा पर स्नान नहीं किए, कोई बात नहीं, क्योंकि गंगा के घाट का रेत आपको स्पर्श कर गई है। उसी तरह सत्संग में जाने वाले व्यक्ति, शिव पुराण में बैठा हुआ व्यक्ति कुछ धारण करे या ना करे, पर उतनी देर वो किसी की बुराई नहीं करेगा, किसी को बुरा भला नहीं कहेगा, पाप नहीं करेगा, ये निश्चितता है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। तीन प्रकार के व्रत श्रेष्ठ माने गए हैं। पहला व्रत जिसमें आप कुछ मत खाओ, दूसरा व्रत जिसमें आप किसी प्यासे को पानी पिला रहे हो, भूखे को भोजन करा रहे हो, किसी के जीवन में कष्ट चल रहा हो और उससे कष्ट आप समाप्त करने का प्रयास कर रहे हो। तीसरे नंबर का व्रत है कि किसी के चेहरे पर आपके कारण प्रसन्नता दिखे, हंसी दिखे आ जाए उसके चेहरे पर, तो ये तीसरे नंबर का व्रत है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। तीन दान करो तो पच्चीस बार जाकर जरूर देखो, पच्चीस बार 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 जा कर के देखो। पहला कन्यादान, बेटी के घर जाकर बार बार जाकर देखो, बेटी कहीं दुखी तो नहीं है। दूसरा है गौदान, गौदान भी आपको ऐसे व्यक्ति को करना चाहिए जो उस के चारे के चारे की अच्छे से व्यवस्था कर सके, गाय के चारे की व्यवस्था के लिए कहीं कटने नहीं चला जाए। और तीसरा है लक्ष्मी दान, वो तुम्हारा धन सही जगह लगा रहा है ना कि ना कि कहीं जाकर ज़रूर देखे। किसी को पैसे देने से पहले ये ज़रूर सोचो कि ये उस इस धन का सही प्रयोग करेगा या नहीं। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। भजन करो या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जपो या एक लोटा जल चढ़ाओ, तो ये मत सोचना कि जमाने वाले देख देखा कि नहीं देखा। आपको ये सोचना है कि आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं। आपके मन अपने अंदर से सुख की अनुभूति हो, होना चाहिए। कथा सुनते समय अपने दिल को अच्छा लगना चाहिए, भजन करते समय अपने दिल को अच्छा लगना चाहिए, जल चढ़ाते समय अपने दिल को अच्छा लगना चाहिए, अच्छा महसूस होना चाहिए। भूखे को भोजन कराते समय आपको अपने दिल से अच्छा लगना चाहिए। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। धुलिया में हमने एक ने प्रश्न, धुलिया में हमसे एक ने प्रश्न किया, पति और पत्नी में दमदार कौन होता है? इस पर गुरुजी ने कहा, जब विवाह करने जाते हो तो वो लड़का सौ से ज़्यादा ही लोगों को लेकर जाते हैं और लड़की अकेले वहाँ से शादी करके ससुराल चली आती है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। तीन चीज़ें आपको महादेव से ले लेना चाहिए ताकि हमें हमारे जीवन में सफलता प्राप्ति हो सके, सुख शांति प्राप्त हो सके। इसके लिए सबसे पहले मस्तिष्क में गंगा रखो। गंगा रखने का तात्पर्य, जैसे महादेव ने गंगा रखी है, मतलब माथा ठंडा रखो, अपना गुस्सा मत करो, ज़्यादा मत बोलो, जिह्वा मीठी रखो, अपने वाणी अच्छी रखो, अपने पाँव को चकड़ी बना कर रखो। जो मेहनत करते रहते हैं और जो दिन भर सोते रहते हैं, ऐसा कभी मत बनो। परे परे करोड़पति बन जाए। बढ़ते आज की कथा की अगली जानकारी की। तो तरह की शिव, दो तरह की शिवलिंग के आप दर्शन करते होंगे। एक वो जो ज़मीन के से थोड़ा ऊपर होता है और एक वो जो शिवलिंग होता है जो ज़मीन से चिपका रहता है। तो जो शिवलिंग नीचे डमरू जैसी आकृति का होता है उसे विष्णु शिवलिंग कहा जाता है। इसमें विष्णु शिवलिंग ऐसी होती है, ऐसी शिवलिंग होती है जिससे डमरू जैसी आकृति नीचे होती है। वो आपसे जब भी हम जल अर्पित करते हैं तो शिव शिव महापुराण में उसे खड़े होकर शिवलिंग पर जल अर्पित करने का विधान बताया गया है। और जो शिवलिंग जमीन से चिपका रहता है उसे शक्ति शिवलिंग कहा जाता है, जिसमें हमें बैठकर जल अर्पित करना होता है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी और पाँच से नौ फरवरी तक जमशेदपुर झारखंड में जो कथा होगी उस कथा का नाम होगा पतालेश्वर शिव महापुराण। कथा कथा शरीर में हड्डियां गलने लगती है, रीढ़ के हड्डियों में गैप आ जाए, शरीर के कष्टों को दूर करने के लिए महादेव का नाम लेकर क्या अर्पित करके प्राप्त करना चाहिए जिससे आपको हड्डियों से जुड़ी हुई परेशानियों से मुक्ति मिल सके। सभी जानकारियां आपको अगली शिव महापुराण कथा जो कि जमशेदपुर में होगी उसमें प्राप्त होगी। उस कथा में गुरुजी उस बारे में, हड्डियों के बारे में, हड्डियों से जुड़ी जानकारियों के बारे में बताएंगे कि शिव जी पर क्या चढ़ानी चाहिए, क्या बोलकर अर्पित करनी चाहिए तो हड्डियों से जुड़ी सारी कष्ट दूर हो जाएगी। तो आपको इस चैनल पर भी वो जानकारियाँ प्राप्त हो जाएगी। तो बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। कल है तीस जनवरी और दिन है मंगलवार का। इस दिन किया जाने वाला गुरुजी का बताया गया एक खास उपाय है जो कि हम आपको इस वीडियो में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। जिन लोगों के नौकरी व्यापार नहीं लग रहे हैं, शादी विवाह में देरी हो रही है, उन लोगों के लिए एक विशेष उपाय गुरुजी ने बताए थे। इस उपाय को करने के लिए आपको एक धतूरे की आवश्यकता होगी। एक धतूरे आपको लेने हैं। आप कोई भी धतूरा ले सकते हैं, बस आपको उस धतूरे को फोड़ लेना है या उस धतूरे को काट लीजिए, उसके अंदर का भाग आपको निकाल लेना है। धतूरे के अंदर का भाग निकाल कर निकाल लेने के बाद फिर उसे आपको शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना, शिव मंदिर में लेकर जाना है। साथ ही आपको एक कलश जल लेकर जाना है। तांबे के कलश में जल भरकर आपको शिव मंदिर में पहुंच जाना है।
मंगलवार का ये विशेष उपाय है। किसी भी मंगलवार के दिन इस उपाय को आप कर सकते हैं। बस आपको जो धतूरे का फल है, जो फल आपने निकाला है, उसे आपको शिवलिंग पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अर्पित कर देना है। इसके बाद आपको एक कलश जल अपने मन की कामना करते हुए, नौकरी, व्यापार, व्यवसाय या शादी विवाह में देरी हो रही हो तो उसके ध्यान करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए वो एक कलश जल आपको उसी शिवलिंग के ऊपर, यानी कि जो धतूरा आपने चढ़ाए हो उस धतूरे के ऊपर आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अर्पित कर देना है। बिल्कुल धीमी धीमी धार से आपको अर्पित करना है। और इसके बाद आपको एक विशेष बात का ध्यान रखना है कि जो जलाधारी से जो जल आ रही है उसे आपको अपने जल कलश में ले लेना है, उसे आपको पीना नहीं है, क्योंकि धतूरे का फल विषैला होता है, ये जहरीला होता है। तो झोली पसार करके बाबा से निवेदन कीजिएगा, जिस भी कामना के लिए आप कर रहे हो उस कामना को पूर्ण होने के लिए आपको बाबा से निवेदन करना है। और इसके बाद अपने जो धतूरे के फल को आपने चढ़ाया है उसे आपको वापस से उठा लेना है और किसी नदी में या किसी तालाब में, जो भी आपके पास हो, जो आपके आसपास हो या नहीं भी है आपके आसपास तालाब या नदी, तो किसी भी वृक्ष के नीचे उसका विसर्जन कर देना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आज की वीडियो से, आज के उपाय से जुड़ी हुई कोई भी सवाल आपके मन में हो तो कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछ सकते हैं। मेरे वीडियो पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल बटन दबा लो, ताकि मेरे अगली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।